दर्शकों, ये हम सब जानते हैं कि भारतवर्ष की कुंडली 15 अगस्त दो की रात्रि 12 बजे से बनी हुई है, जो कि एक आज़ाद Bharat Ki Kundli है और इसे भारत का पुनर्जन्म भी कहा जाता है, जिसने भारत के भौगोलिक, राजनीतिक, धार्मिक, आर्थिक सबको प्रभावित किया है। हरे कृष्ण दर्शकों, vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं jyotish आचार्य पूजा। निश्चित तौर से हमने अपने अपने बारे में जानना चाहते हैं कि 2024 का वर्ष हमारे लिए कैसा रहेगा, तो हम ये भी आपके सामने विश्लेषण लेकर आए हैं कि 2024 का वर्ष भारतवर्ष के लिए कैसा रहेगा, किस प्रकार का प्रभाव भारत में देखने को मिलेगा, ये हम समझेंगे इस वीडियो में। इसके अलावा यदि हम भारत की कुंडली का विश्लेषण कर रहे हैं तो साथ में ये भी आवश्यक है कि उसके राजा यानी उसके प्रधानमंत्री की कुंडली का भी विश्लेषण किया जाए, जो हम इस एपिसोड इस वीडियो में चर्चा करेंगे। इसके अलावा यदि भारत की कुंडली पर विचार किया जाए तो जो लगन आ रहा है वृषभ लगन आ रहा है, स्थिर लगन आ रहा है, लेकिन लगन में राहु और केतु और सप्तम भाव में केतु विराजमान है, जो कि एक प्रकार का स्थिर लोकतंत्र को दर्शाता तो है, लेकिन साथ ही राहु केतु एक प्रकार को मलिनता को भी दर्शाता है, एक प्रकार के भ्रष्टाचार को भी दर्शाता है। इसके अलावा जो देश और समाज के लिए बिल्कुल भी शुभ नहीं है। पांच ग्रहों की युति तृतीय भाव में होना भारत के पराक्रम को दर्शाता है। भारत अपने पराक्रम से कभी भी पीछे नहीं हटता है और ना कभी हटेगा, लेकिन इसकी वजह से ये भी दर्शाते हैं कि इसकी वजह से आपके जो भारत के बॉर्डर जो सीमा से लगे हुए देश है उनके साथ कुछ ना कुछ कलेश बना रहेगा। इसके अलावा जैसे मैंने बताया कि एकादश भाव के जो स्वामी हैं यानी कि जो मीन राशि में हैं उनके जो स्वामी हैं बृहस्पति आपके छठे भाव में हैं, तो ये इस प्रकार को भी दर्शाता है कि भारत में एक जो धार्मिक अस्थिरता लगातार देखने को मिलती है, जिसकी वजह से भारत में धर्म और जो है मति पर जो वाद विवाद वो बना रहता है और इसके कारण काफ़ी दंगे फसाद या झगड़े या तनाव देखने को मिलता है और ये निरंतर हमारे देश में चलता आ रहा है। दर्शकों, यदि प्रधानमंत्री मोदी जी की कुंडली का विचार किया जाए तो उनका जो है वो वृश्चिक लगन आ रहा है और लगन में लग्नेश मंगल विराजमान है नीच के चंद्रमा के साथ, साथ ही नीच भंग भी हो रहा है। इसके अलावा यदि हम देखें तो अब वर्तमान दशा में जो बात करें तो प्रधानमंत्री मोदी जी की मंगल की दशा चल रही है, जो कि 2021 से प्रारंभ है और 2028 तक चलेगी। लग्नेश लगन में ही रह रहे हैं और इस प्रकार का रोचक योग बना रहे हैं। सात साल मंगल की दशा में मोदी जी जोश और डबल ऊर्जा से काम करेंगे देश की प्रगति के लिए, देश को प्रगति की राह में लेकर जाएंगे। बहुत डिसीजन जो बहुत ज़्यादा जल्दी में लेंगे। इसके अलावा कुछ बड़े और बोल्ड डिसीजन भी ले सकते हैं। इसके अलावा शुक्र व शनि की होती है, यदि यदि दशम भाव में हो तो इस प्रकार का ये एक प्रकार का योग बनाती है जिसमें व्यक्ति राजा के समान जीवन तो जीता है लेकिन वो ग्राउंडेड रहता है, यानी ज़मीन से जुड़ा रहता है, किसी प्रकार के भोग विलास में लिप्त नहीं रहता है। इसके अलावा चंद्र और मंगल की युति हो तो अष्टलक्ष्मी योग कहा जाता है, तो इसमें व्यक्ति के ऊपर माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा बनी रहती है। लेकिन अगर शत्रु का विचार किया जाए तो मोदी जी भीतर के शत्रु से परेशान हो सकते हैं और भीतरी घात की वजह से उनको नुकसान पहुंच सकता है। कुछ इस प्रकार की समस्या देखी जाती है, क्योंकि मोदी जी अगर किसी पर विश्वास करते हैं तो उसके ये प्रबल संभावना बनती है कि वो व्यक्ति उनके पीछे से वार ज़रूर करेगा।
तो इस प्रकार की हम देख सकते हैं कि राजा जो प्रधानमंत्री है उनकी कुंडली का भी असर जो है भारत के भविष्य में देखने को मिलता है। फिलहाल मोदी जी की जो मैं बताया है कि आपको अब उनकी मंगल की दशा चल रही है जो 2028 तक रहेगी, जो कि काफ़ी प्रभावशाली रहेगी। अब बात करेंगे कि भारतवर्ष की कुंडली पर अगर विचार करें तो उनका आने वाला वर्ष यानी भारत के आने वाला वर्ष 2024 वो कैसा रहेगा ये हम समझेंगे। 2024 भारत वर्ष के लिए <clears throat> कैसा रहने वाला है हम इसको वर्ष भर की कुंडली से समझेंगे। अब देखिए 2024 में भारत अपना अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाएगा। इसके आधार पर यदि वर्ष वर्ष की वर्ष की कुंडली <clears throat> तैयार की जाए तो इसमें मकर लगन उदित हो रहा है। मुंता जो है एकादश भाव में यानी तुला राशि है और मुंथेश बुध के साथ शुक्र अष्टम भाव में गोचर करेंगे। थोड़ा उतार चढ़ाव इसके संदर्भ में देखा जा सकता है। अब बात करें लग्नेश की तो लग्नेश शनि महाराज जी द्वितीय भाव में मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में गोचर करेंगे, तो जो कि एक मजबूत बैंकिंग व्यवस्था, मुद्रास्फीति, शेयर मार्केट को दर्शाता है। इसके अलावा इसके फलस्वरूप भारत जो एक सशक्त प्रधानमंत्री के नेतृत्व में प्रत्येक विपत्तियों को पार करता हुआ, प्रत्येक समस्याओं को पार करता हुआ महाशक्ति के रूप में विकसित होगा। इसके अलावा भारत के द्वारा बनाए जाने वाला सेमीकंडक्टर एक प्रकार का गेम चेंजर साबित होगा। ये अर्थव्यवस्था की तस्वीर ही बदल देगा। साथ ही आप देखेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबाइल एंड रक्षा के क्षेत्र में ये अत्यंत महत्वपूर्ण कदम साबित होगा। इसके ऊपर बहुत से गहन विचार हो रहे हैं, इससे बहुत से प्रयोग चल रहा है और ये डेफिनेटली देखा जाएगा कि ये भारत की तस्वीर बदल के रख देगा। <clears throat> इसके अलावा ऊर्जा के क्षेत्र में भारत एक अग्रणी भूमिका निभाने वाला है। इसके अलावा टूरिज्म सेक्टर की बात करें तो उसके लिए विकास के सारे दरवाजे खुलेंगे, जो भारत की अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान करेगा। और बृहस्पति की यदि बात करें, पंचम भाव में मंगल के साथ गोचर कर रहे हैं, तो आप ये देखेंगे कि बृहस्पति की दृष्टि जो है एकादश भाव में पड़ रही है, तो इसमें चौतरफा डेवलपमेंट और लाभ की स्थिति के प्रबल संकेत मिल रहे हैं। तो अब यदि बात करें तो अगर वर्ष कुंडली के आधार पर बात करें तो भारत वर्ष 2024 में निश्चित तौर से प्रगति और तरक्की के मार्ग में आगे बढ़ेगा बिना किसी रोक टोक के। अब बात करेंगे कि जो बृहस्पति की दृष्टि सत में लगन में भी पड़ेगी, क्योंकि वहाँ पे मकर लगन उदित हो रहा है, तो जहाँ पे बृहस्पति नीच के होते हैं, इसके कारण क्या होता है कि राजनीतिक नेताओं के बीच में परस्पर विरोध देखा जा सकता है। और ये भी हो सकता है कि ऐसे राजनीतिक नेता हैं, नेता जो अपॉर्चुनिटी यानी अवसर का फ़ायदा उठाकर देश के विरोधी बयानबाजी करें, इससे बाज नहीं आएंगे, जिसकी वजह से कोई ना कोई विवाद खड़ा होता रहेगा। ऐसे नेता भारत विरोधी कार्य और बयानबाजी से जो है भारत को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन मोदी जी फिर भी निर्विघ्न अपना काम करते नजर आएंगे, अपने काम में फोकस दिखाएंगे, किसी की बात सुन का उन पर किसी प्रकार का कोई असर देखने को नहीं मिलेगा। और ये जो भारत विरोधी बयान करते करते अपनी ही मुक्की खाएंगे, साथ ही इनको अपनी ही नुकसान उठाना पड़ सकता है। भारत एक सशक्त, उत्तरदायी और विश्वगुरु की भूमिका निभाएगा। साथ ही 2024 में सूर्य व शनि के प्रभाव में होने के कारण किसी नेता को अपने पद से जो हटना पड़ सकता है या कुछ आकस्मिक निधन भी देखा जा सकता है। इसके अलावा आर्द्र प्रवेश की कुंडली भी देखें तो उसमें बेमौसम की बरसात के कारण फसलों को नुकसान पहुंचने की भी प्रबल संभावनाएं बन रही है।
26 जनवरी 2023 अप्रैल की बात करें तो उसमें खप्पर योग का निर्माण हो रहा है, जिसमें कि तीन महीनों में क्रमशः देखा जाए तो पाँच शनिवार, पाँच रविवार और पाँच मंगलवार पड़ने की वजह से इसका अनिष्ट प्रभाव देखा जा सकता है। जैसे हिंसक घटनाएं होना, आगजनी की घटना होना, इस प्रकार अग्निकांड होना। इसके अलावा प्रकृति प्रकोप भी देखा जा सकता है, जिसमें आंधी तूफान आना, जिसमें प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाना या फसलों को नुकसान पहुंचाना और जिसके कारण महंगाई भी देखी जा सकती। तो इस प्रकार का कुछ प्रकोप देखा जा सकता है कुछ समय के लिए, क्योंकि खप्पर योग बनने का। अगर बात करें तो 24 अप्रैल से 23 मई तक की बात करें तो बृहस्पति व शुक्र अस्त रहेंगे। साथ ही शनि की दृष्टि और मंगल और राहु के योग की वजह से कुछ विपरीत परिस्थिति देखी जा सकती है। जैसे कुछ पश्चिमी देश, पश्चिमी राज्यों की बात करें, जैसे पंजाब, कश्मीर, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र आदि में सांप्रदायिक व हिंसक घटनाएं या दंगे देखे जा सकते हैं। कुछ इस प्रकार की घटनाएं घट सकती हैं। इसके अलावा साथ ही केंद्रीय मंत्रिमंडल का कुछ नया स्वरूप देखने को मिलेगा। यदि कार्य में कुछ परिवर्तन हुआ तो आप देखेंगे कि क्योंकि मोदी जी इस प्रकार का विशेष ध्यान रखते हैं कि कोई भी मंत्रिमंडल में अगर कार्य समय पर ना पूर्ण हो तो निश्चित उसको बदल देते हैं। तो हर एक को मौका दिया जाता है मोदी जी के मंत्रिमंडल में और सिर्फ योग्य उम्मीदवार को ही मौका दिया जाता है। अगर आप बात करें जून से लेकर अगस्त तक की 2024 की, तो इस दौरान अत्यधिक वर्षा होने की प्रबल संभावना है, बाढ़ की स्थिति बन सकती है। इसके अलावा आप देखेंगे कई राज्यों में कुछ हिंसक घटनाएं भी घट सकती हैं, कई रेल व हवाई दुर्घटना की भी संभावना बन सकती है। इसके अलावा आप देखेंगे प्राकृतिक आपदा भी देखी जा सकती है, खासकर जो पहाड़ी क्षेत्रों में, क्योंकि ये इस प्रकार की समस्या देखने को मिल सकती है। साथ ही बाढ़ की समस्या के कारण कुछ महंगाई में वृद्धि भी देखने को मिल सकती है, फसलों को नुकसान हो सकता है। साथ ही कुछ हिंसक समस्याओं के कारण आपसी सामंजस्य में भी कमी देखी जा सकती है, समाज में एक पिछड़ापन भी देखा जा सकता है कुछ इस वजह से। अगर बात करें अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक की, तो विपक्षी राज्य सरकार की तरफ से कुछ अवरोध देखा जा सकता है, कुछ रुकावट देखी जा सकती है। राजनीतिक वातावरण में अशांति, असमंजसपूर्ण देखा जा सकता है। इसके अलावा अक्टूबर के आखिरी की बात करें और नवंबर के शुरुआत की बात करें तो मंगल शनि के मध्य षडाष्टक योग हो रहा है, जिसकी वजह से किसी रोग के फैलने की भी संभावना बन सकती है या कहीं सत्ता परिवर्तन भी हो सकता है। यानी कोई सरकार अल्पमत में आ सकती है किसी आपसी रंजिश की वजह से, जिसकी वजह से किसी राज्य में सरकार जो है गिर सकती है, जिसके कारण किसी अन्य सरकार जो विपक्षी पार्टी उसको सरकार बनाने का मौका मिल सकता है। कुछ इस प्रकार की समस्या देख सकते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि राजनीतिक गतिरोध बना हुआ है, किसी राज्य सरकार की तरफ से कोई भी प्रकार, किसी भी प्रकार की कोई कॉपरेशन, सहयोगिता नहीं देखी जाएगी। अगर आप बात करें जनवरी से लेके 2025 से बात करें और अगस्त 2025 तक की बात करें, क्योंकि एक वर्ष भर की कुंडली होती है जो एक समय से एक साल तक चलती है, यानी कि अगर हम अगस्त 2024 की वर्ष कुंडली की बात करें तो अगस्त 2025।
तक वो चलेगी। तो उसके हिसाब से अगर जनवरी 2025 की बात करें और अगस्त 2025 तक की स्थिति देखें तो पड़ोसी देश से कुछ गंभीर समस्या या तनाव देखा जा सकता है। पड़ोसी देश के कारण कुछ गतिरोध या अवरोध देखा जा सकता है, जिसकी वजह से भारत सरकार को कोई कड़ा डिसीजन या निर्णय या कदम लेना पड़ सकता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि कुछ प्राकृतिक आपदाएं देख सकते हैं। साथ ही आप देखेंगे कि कुछ आपसी मतभेद या तनाव बना हुआ है कुछ राज्यों में अपनी पार्टी को लेकर। इसके अलावा आप देखेंगे विपक्षी पार्टी का कोई सहयोग सरकार के को बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। साथ ही आप देखेंगे कोई गंभीर समस्या है तो कहीं लाभ की स्थिति बनी है, कुछ उतार चढ़ाव इस प्रकार देखने को मिलेगा पूरे 2024 में। और 2025 की अगर बात करें 2025 अगस्त तक की वर्षफल की कुंडली में, तो इस प्रकार का कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। साथ ही कुछ प्राकृतिक आपदाएं, राजनीतिक घटनाएं और कुछ हिंसक घटनाएं भी देखने को मिल सकती है। प्राकृतिक घटनाओं में कुछ भूकंप की, की संभावना हो सकती है और इसके अलावा कुछ बाढ़ से रिलेटेड समस्या भी हो सकती है। लेकिन आपको ये भी देखना है कि विरोधी पार्टी जो है, जो भी रहेगी, वो उसका सहयोग सरकार के प्रति बिल्कुल भी नहीं बन पाएगा। लेकिन इससे जो सरकार जो चला रही है, जो मंत्रिमंडल है, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मोदी अपना जो काम है निर्विघ्न करते जाएंगे। उनकी सत्ता डेफिनेटली जो है स्टैब्लिश होगी, स्थापित होगी और इसी दिशा में वो भारत को अग्रणी पोजीशन में लेके जाएंगे, उनका विकास करेंगे और ये देखेंगे कि भारत जो है विकास के पथ में निरंतर दौड़ रहा है। और बात करें भारत दुनिया का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में उभरेगा, तो बहुत सी ऐसी मल्टीनेशनल कंपनियां जो भारत में आके व्यापार करना चाहेंगी, कारोबार करना चाहेंगी, अपनी कंपनी को स्टैब्लिश करेंगी। साथ ही उनको वैसा ही अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी इस प्रकार का पूरा व्यवस्था करेंगे जिसमें कि जितने भी विदेशी कंपनियाँ, मल्टीनेशनल कंपनीज हो, किसी प्रकार का कोई अवरोध या कानूनी अड़चन देखने को ना मिले। और यही एक वजह होगी कि भारत एक मजबूत मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में उभरेगा। इसके अलावा क्योंकि प्रधानमंत्री के मंगल में जब शनि का अंतर्दशा चल रही है होगी, तो उसके दौरान उनको काफ़ी विरोधा जो परिस्थिति देखने को मिल सकती है। बहुत संघर्ष और परेशानियों के बाद ही कुछ सफलता उनको देखने को मिल सकती है, क्योंकि अभी अगर हम देखें तो राजस्थान, एमपी और छत्तीसगढ़ में इस प्रकार की कुछ बहुत ही संघर्ष के बाद उनको जो है आप कह सकते हैं कि उपयुक्त या अनुकूल परिणाम देखने को मिल सकता है। इस प्रकार का संघर्ष देखने को मिल सकता है, क्योंकि मंगल और शनि एक दूसरे के विरोधी जो ग्रह हैं, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं कि संघर्ष काफ़ी लंबा है, मेहनत बहुत करनी पड़ सकती है। साथ ही कुछ ऐसे गुटबाजी भी देखने को मिल सकती है, कुछ पार्टी के भीतर भी कुछ ऐसी आशंका देखी जा सकती है, कुछ अवरोध या शत्रुता देखी जा सकती है। तो बहुत कुछ आप देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी को झेलना पड़ सकता है और इसी कारण ऐसे बहुत से राजनीतिक जो पक्ष के लोग हैं, जो विपक्ष के लोग हैं, उनकी वजह से भी काफ़ी भारत को आ, आ, कह, कह सकते हैं कि असहजतापूर्ण स्थिति में देखना पड़ सकता है, एम्बेरसमेंट देखी जा सकती है, क्योंकि उनके कुछ ऐसे बयानबाजी की वजह से भारत को और भारत में रहने वाले लोगों को इस प्रकार की जो है एम्बेरसमेंट की स्थिति देखने को मिल सकती है।
तो कुल मिला के यदि बात करें तो अगर कहीं समस्या है तो उसका निदान भी है, यदि कहीं प्रॉब्लम है तो उसकी उसको आप देखेंगे कि आप भारत को जो आगे के लिए तरक्की भी कर रहा है। तो इस प्रकार अगर देखें तो सफलता के साथ साथ असफलता बनी हुई है और असफलता के साथ सफलता बनी हुई है। लेकिन कुल मिला के बात करें तो भारत 2024 में निश्चित तौर से सशक्त कंट्री या देश के रूप में ज़रूर उभरेगा। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। हरे कृष्णा।